शास्त्रों में एकादशी का बहुत ही इस्दा महत्व बताया गया है एकादशी का अवरत रखने से मन की चंचलता जो है वो पूरी तरह से समाप्त हो जाती है धन और आरोग्य की प्राप्ती होती है को बता दें कि साल में कुल 24 एकादशी पड़ती है जिन में से सावन की एकादशी जी हाँ सावन की दूसरी एकादशी जिसे पुत्रदा एकादशी के नाम से जाना जाता है दरसर ये कादशी कि दिन होते हैं भगवान विश्नु के इस दिन भगवान विश्नु और मालक्ष्मी की भी उनके साथ पूजा की जाती हैं ये वरत जो हैं वरती स्वस्त संत्वान की प्राप्ति के लिए करती हैं चलिए आपको इस्वरत की कथा सुना देते हैं इस्वरत की शुरुवात महितिज नामक राजा से हुई थी जो कि पुत्र ना होने की वज़ा से परिशान थे महिजित अपने प्रवा प्रजा से भी बेहत प्यार करते थे अप राधियों को कड़ा दंड वज़ा से प्रजा अपने राजा से पहुत ही खुश रहती थे लेकिन महाराज एक वज़ा से हमेशा दुखी रहा करते थे और उन्हें दुख का ये कारण था कि उनके बाद उनका राज्य कौन संभालेगा एक दिन राजा ने अपनी प्रजा से काम मैंने आस तक कोई बुरा काम नहीं किया और नहीं कभी किसी का दिल दिखाया मुझे पुत्र की प्राप्ती नहीं हुई प्रजा ने कहा महराज इस जनम में तो आपने अच्छे करम किये पर शायद आपने पिछले जनम में कोई गलत कारे किया होगा जिस वज़त से आपको पुत्र रत्म की प्राप्ती नहीं हुई प्रजय ने अपने महाराजा को महारशी लोमेश से बात करने की सला दी प्रजय और राजा ने वन मेजा राशी से मुलाकात की और पुत्र नहूने का कारण भी पूछा जिस पर महारशी ने बताया कि राज जनम में आप बहुत निर्धन व्यक्ति थे और अपना खुजारा करने के लिए आपने काम किये महारिशी लोमेश ने ये बताया कि पिछले जनम में महाराज एक प्यासी गाय को पानी लेकर खुद पी गए थे जिसकी वज़ा से उन्हें ये पाप लगा उस दिन जिश्टमाश की शुकलपक्षी की द्वादशी ती थी इसी कारण महाराज को इस जनम में पुत्र का व्योग सहना पड़ रहा है प्रजा के इस वाप से छुटकार पाने के बारे में महारिशी ने बताया कि अगर राजा के साथ साथ पूरी प्रजा सावन के महीने की शुकलपक्ष की एकादशी का व्रत रखती है लेती है कि इसका फल उनके महाराज को मिले तो इससे उनके कुछ दुख जो है वो कम होस जाएंगे प्रजा को रात में जागरन करना होगा इसके बाद इसका पारण दूसरे दिन किया जाएगा ऐसा करने जागो पूव जन्मों के पापों से मुक्ते मिल जाएगी और आप सभी को अप्राधिकारे मिल जाएगा राजा और प्रजा ने लोमेश रिशी द्वारा बताये गए उपाय को किया महाराजा को जल्द ही पुत्र की प्राप्ति हुई और इसके बाद से ही संतान प्राप्ति के लिए पौश पुत्रता एकादिशी का व्रत रखा जाने लगा और आज भी लोग इस्वरदे हैं नेक्स्ट नायन स्प्रीचोल से आर्दिक रिपोर्ट